दोस्तों ms word में आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे letterpad को डिजाइन किया हुआ है। दोस्तों अगर आप कुछ इसी टाइप का सिंपल और प्रोफेशनल letterpad बनाने के लिए सीखना चाहते हो अपने ms word में, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसानी से ms word में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप कुछ इस तरीका का letterpad design कर सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और RITESH GUIDE यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ms word को ओपन करने के लिए सिंपली आपको स्टार्ट मेनू पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है वर्ड। यहाँ पर आपका ms word दिख जाएगा, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका ms word open हो जाएगा। दोस्तों ms word में letterpad design करने से पहले सबसे पहले आपको पेज लेआउट मेनू पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको मार्जिन में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक मिलेगा नेरो का ऑप्शन, तो नेरो वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे साइज में क्लिक करेंगे। साइज में क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको ए फोर साइज का एक पेपर मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जो पेपर होगा वो ए फोर साइज हो जाएगा और यहाँ पे मार्जिन आपका नेरो में सेट हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको letterpad में उस आदमी का नाम लिखना है जिनके नाम से आप letterpad को डिजाइन कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं उनका यहाँ पर नाम टाइप कर लेता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पे के आर मिशन स्कूल के नाम से एक नाम टाइप कर दिया हूँ। उसके बाद आपको होम मेनू पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको फॉन्ट को साइज को बड़ा कर लेना है। यहाँ पर हमारा ग्रो फॉन्ट वाला बटन मिलेगा, इसके ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे कुछ स्टेप से बड़ा हो रहा है। दोस्तों टाइप करने के बाद इसको यहाँ से राइट क्लिक करके कट कर लेना है और कट करने के बाद आपको इंसर्ट मेनू पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट बॉक्स का, इसके ऊपर आपको क्लिक करके नीचे में ऑप्शन मिलेगा ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ड्रॉ कर लेना है और ड्रॉ करने के बाद इसके अंदर आपको वो जो आपने टेक्स्ट को टाइप किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। यहाँ पर हमने पेस्ट कर लिया। यहाँ पर देखिए यहाँ पर के आर मिशन स्कूल के नाम से फॉन्ट आ चुका है। फॉन्ट को इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद होम मेनू में जाएंगे और यहाँ पे अलाइनमेंट की में सेंटर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये आपका सेंटर में हो जाएगा और उसके बाद इसको इस प्रकार से खींच करके यहाँ पे लास्ट तक कर देना है, पेज के एंडिंग तक यहाँ पर आपको खींच के बड़ा कर लेना है और कुछ इस प्रकार से इसे सेलेक्ट कीजिए और इसका फॉन्ट यहाँ से आप चेंज कर लीजिए। फॉन्ट चेंज करके दोस्तों यहाँ पे एरियल ब्लैक वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आपका फॉन्ट कुछ चेंज हो गया है कुछ इस टाइप से। और उसके बाद अब आपको क्या करना है, इसको एरो की की मदद से कुछ इस प्रकार से ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए यहाँ पे जो आउटलाइन आ रहा है इसको हटाने के लिए दोस्तों यहाँ पे फॉर्मेट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। इस फॉन्ट में क्लिक करेंगे तभी आप यहाँ पे फॉर्मेट ऑप्शन आपको दिखेगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे शेप आउटलाइन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको नो आउटलाइन कर देना है। तो जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो ये फॉन्ट है इसका जो चारों साइड से आउटलाइन था वो आपका गायब हो चुका है। उसके बाद फिर से आपको इंसर्ट मेनू पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करना है। नीचे में ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और एक बार फिर से खींच करके यहाँ से यहाँ तक आपको ड्रॉ कर लेना है और उसके बाद इसके अंदर वो एड्रेस लिख लेना है जो स्कूल का वो एड्रेस होता है उसे मैं यहाँ पे फटाफट से टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे टाइप तो कर लिया है और उसके बाद क्या करना है, इसका भी आउटलाइन आपको हटाना है। तो उसके लिए सिंपली आपको फिर से फॉर्मेट वाले ऑप्शन में चले जाना है और शेप आउटलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद नो आउटलाइन पे क्लिक करना है और एरो की की मदद से जो कीबोर्ड में एरो बटन होता है इससे आपको यहाँ पर इस प्रकार से ऊपर इसको सटा लेना है। देखिए यहाँ पर ऊपर हो चुका है। अब यहाँ पे दोनों साइड में मुझे लोगो लगाना है, जो स्कूल का लोगो होता है। उसके लिए आपको क्या करना है, इंसर्ट में क्लिक करना है और पिक्चर में क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका वो लोगो हो उस लोगो को आपको इंसर्ट कर लेना है। अब जैसे कि मेरे पास यहाँ पे ये वाला लोगो है, इसको यहाँ से सेलेक्ट किया और इंसर्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए ये लोगो आ चुका है। उसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे इस पिक्चर के ऊपर यानी लोगो के ऊपर और वार्प टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे नीचे और यहाँ पर आपको कर देना है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट और क्लिक करने के बाद इसको इस प्रकार से बड़े ही आसानी से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, इसको और ज़्यादा छोटा कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। देखिए यहाँ पर इतना छोटा करने के बाद इस प्रकार से यहाँ पे छोड़ देना है। उसके बाद एक बार फिर से इंसर्ट मेनू पे क्लिक करेंगे, पिक्चर में जाएंगे और यहाँ पर ये एक बुक का लोगो है हमारे पास, इसको भी इंसर्ट कर लेता हूँ। और इसके ऊपर भी राइट क्लिक करके वार्प टेक्स्ट में जाएंगे और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट और कुछ इस प्रकार से इसको छोटा कर लेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। देखिए यहाँ पर इसको मैंने छोटा कर लिया। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पर मैं साइड में कर लेता हूँ और छोटा कर लेता हूँ। इतना छोटा करेंगे कि साइड में आपका यहाँ पे टच नहीं होना चाहिए टेक्स्ट के ऊपर। चलिए इतना हो गया। अब यहाँ पर मुझे स्ट्रोक देना है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इंसर्ट में क्लिक करूँगा और यहाँ पर शेप में क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये जो शेप रेक्टेंगल शेप है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको ड्रॉ कर लेना है और ड्रॉ करने के बाद सबसे पहले इसका कलर और आउटलाइन हटाना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे शेप आउटलाइन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे नो आउटलाइन पे क्लिक कर दूंगा। इसका कलर चेंज करने के लिए दोस्तों यहाँ पे शेप फिल वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मोर फिल कलर में आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ से स्टैंडर्ड कलर में जाएंगे और यहाँ पर जो भी कलर आप लेना चाहते हो उस पॉइंट पे क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये कलर इसका चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको खींच लेंगे और उसके बाद कुछ इस प्रकार से इसे छोटा कर लेंगे और इसको क्या करेंगे, ऊपर कर लेंगे हम। देखिए कुछ इस प्रकार से, और थोड़ा इसे और गैपिंग को कम कर लेंगे। देखिए यहाँ पर ये इतना बॉर्डर लग चुका है। और अभी हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल को अपने कीबोर्ड में प्रेस करके रखेंगे और नीचे खींचेंगे, एक कॉपी बन जाएगा। और उसके बाद इसको थोड़ा ऊपर कर लेंगे और इसका नीचे वाला का जो शेप है इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेंगे। फॉर्मेट में यहाँ पर क्लिक कीजिए और शेप फिल कलर में जाइए और यहाँ से कोई दूसरा कलर को सेलेक्ट कर लेना है। इस टाइप का कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर ये कुछ इस टाइप का हमारा यहाँ पे letterpad बन चुका है। अब नीचे में थोड़ा सा डिजाइन देना है दोस्तों, और उससे पहले यहाँ पर बीच में एक मुझे लोगो वाटरमार्क लगाना है। तो जैसे कि इस वाले लोगो को क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ खींचेंगे नीचे तो कॉपी हो जाएगा और इस प्रकार से इसे बड़ा कर लेना है, सेंटर में रख लेंगे। और बड़ा करने के बाद सेंटर में रखने के बाद क्या करना है, आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है फोटो इस लोगो के ऊपर। इस लोगो के ऊपर डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कलर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वाटर मार्क करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको, इस वॉश आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर ये वाटर मार्क के तरीका से बन चुका है। इसको आप जितना मर्जी चाहो उतना बड़ा रख सकते हो, आप अपने अनुसार इस वाटर मार्क को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और उसके नीचे यहाँ पर मैं क्या करूंगा दोस्तों, नीचे में मुझे एक शेप लगाना है। शेप लगाने के लिए सिंपली इंसर्ट मेनू पे क्लिक कीजिए और उसके बाद शेप वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको रेक्टेंगल शेप का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको ड्रॉ कर लेना है और ड्रॉ करने के बाद सबसे पहले इसका आउटलाइन को आपको हटाना है। शेप आउटलाइन में जाएंगे, यहाँ से नो आउटलाइन वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देखिए इसका आउटलाइन हट चुका है। अब इसका कलर को चेंज करने से पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, थोड़ा सा इसको आ, इसमें थोड़ा सा एडिट पॉइंट की मदद से इसको थोड़ा सा कर्व करेंगे। तो उसके बाद जैसे ही आप फॉर्मेट में यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एडिट शेप का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एडिट पॉइंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए चार कोने पे चारों पॉइंट लग चुका है। सबसे पहला यहाँ पे साइड में जो यहाँ पे कोने पे पॉइंट ऊपर में है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए एक हैंडल मिलेगा आपको और यहाँ पर देखिए ये जो हैंडल है इसको आप ऊपर करेंगे या नीचे करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको डिजाइन देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे इस वाले कोने पे राइट साइड में और कुछ इस प्रकार से आप इसको और ऊपर ज़्यादा ऊपर या नीचे कर सकते हो। और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे सेंटर में रख के राइट क्लिक करेंगे और ऐड पॉइंट पे क्लिक करेंगे। इसको सिर्फ मैं सेंटर में करके छोड़ दूंगा, ठीक है। और इस प्रकार से साइड में क्लिक करके अब आप जितना इसको कर्व करना चाहते हो कुछ इस प्रकार से कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करिए और थोड़ा और इसको कर्व कर लीजिए। चलिए इतना होने के बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाहर में क्लिक किया है हमने और यहाँ पे इस शेप को आप सेलेक्ट करके यहाँ से लेकर के यहाँ तक दोनों आ, कोने पॉइंट में इसको लगा देना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अभी इस तरीके से कुछ इस तरीका से डिजाइन बन चुका है। और अभी हम क्या करेंगे, इसका एक कॉपी बनाएंगे तो कंट्रोल सी कंट्रोल we करेंगे, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे दूसरा कॉपी बन चुका है। और इसका कलर चेंज करने के लिए फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे शेप फिल में जा करके कुछ इस टाइप से कलर को सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करके क्या करेंगे, इसको पीछे लेके जाना है। पीछे ले जाने के लिए राइट क्लिक कीजिए और सेंड टू बैक पे क्लिक कीजिए, जहाँ पर देखिए पीछे हो चुका है। और एक बार फिर से इस इसमें से किसी एक को कॉपी पेस्ट कर लेंगे। एक बार कंट्रोल सी कंट्रोल we, देखिए मैंने ब्लू वाले कलर को ही कॉपी पेस्ट कर लिया हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे कॉपी तो हो चुका है। और उसके बाद क्या करेंगे, नीचे वाले शेप को सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे शेप फिल में जाएंगे और इसका कलर जो है यहाँ पर हम वाइट कर लेंगे। वाइट करने के बाद अभी इतना हो गया। और यहाँ पर क्या करेंगे, ये वाला जो शेप है इस वाले शेप को थोड़ा सा ऊपर कर लूँगा मैं, वाइट वाले शेप को, और ये जो ब्लू वाला शेप है इसको यहाँ पर सेंटर में ही रख लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो येलो कलर वाला शेप है इसको थोड़ा सा डाउन कर लेता हूँ मैं। तो अपने कीबोर्ड में डाउन एरो की को जैसे ही आप डाउन करेंगे कुछ इस टाइप से डाउन हो जाएगा और व्हाइट वाला शेप को कुछ इस प्रकार से डाउन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये कुछ इस टाइप से डिजाइन बन चुका है। और ऊपर वाला जो शेप है इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं। चेंज करने के लिए ऊपर वाला शेप को सेलेक्ट करके और शेप फील में जाएंगे और यहाँ से कलर को चेंज कर लेंगे। देखिए तो कुछ इस टाइप से कलर को चेंज भी कर सकते हो आप। तो अभी मैं क्या करूंगा, ये कलर थोड़ा उतना बेटर नहीं लग रहा है तो सिंपली फिर से शेप फिल में जाऊंगा और यहाँ से कलर जो है वो मैं यहाँ पर चेंज कर लिया। अब इसके नीचे यहाँ पर आपको जो भी चीज़ें लिखना है वो लिख सकते हो। और नीचे में जैसे कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह कुछ भी लिखना चाहता हूँ तो उसके लिए क्या करना है, आपको इंसर्ट में क्लिक करना है। और इंसर्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे ड्रॉ द टेक्स्ट बॉक्स का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे। ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कॉन्टैक्ट नंबर। कॉन्टैक्ट नंबर लिखने के बाद क्या करेंगे, इसको यहाँ से सेलेक्ट करके होम में जाएंगे, बोल्ड कर लेंगे और उसके बाद आपको जाना है फॉर्मेट में और यहाँ पर शेप आउटलाइन में जाके इसको नो आउटलाइन कर लेंगे और शेप फिल में जाके नो कलर फिल पे क्लिक कर दूंगा। और इस टेक्स्ट का कलर को चेंज करने के लिए आपको होम मेनू में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टेक्स्ट कलर में जा करके कोई भी कलर ले सकते हो। जैसे मैं व्हाइट कलर लेना चाहता हूँ तो व्हाइट पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए व्हाइट कलर हो चुका है। अब इस फॉन्ट को आप बड़ा छोटा करना चाहते हो तो यहाँ से आप इस प्रकार से फॉन्ट को बड़ा कर सकते हैं और उसके बाद इसको जहाँ पर भी आप लगाना चाहते हो कुछ इस प्रकार से लगा सकते हैं। ठीक है, अब इसके नीचे आपको बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती है तो आप चाहो तो लिख सकते हो। वैसे हमारा यहाँ पर ये अभी कुछ इस तरीका से हमारा letterpad design हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। और अभी हम इसको सेव करना चाहते हैं तो सेव करने के लिए सिंपली फाइल में क्लिक करेंगे और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और जहां पर भी आप इसको सेव करना चाहते हो वहां पर आप इसको letterpad का नाम दे सकते हो। यहाँ पर मैं letterpad दे देता हूँ और उसके बाद सिंपली यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो letterpad है वो सेव हो चुका है। दोस्तों अगर आप इसको प्रिंट आउट देना चाहते हो तो सिंपली आपको फिर से फाइल में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा प्रिंट का, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए व्यू कर रहा है आपका जैसा पेज निकलने वाला है जिस पेज में उसी टाइप से यहाँ पे फिट आपका दिखेगा। इसका साइज या पेज सेटअप करने के लिए यहीं पर आपको साइड में ऑप्शन बहुत सारा मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने ए फोर पेज लिया था तो ए फोर पेज को ही सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आपका लेटर लीगल कुछ भी सेलेक्ट हो तो आपको सिंपली ए फोर को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे नेरो मार्जिन में जाकर के यहाँ पे नेरो पे क्लिक कर देना है और उसके बाद सिंपली यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, आपका ये प्रिंट आउट हो जाएगा। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को LIKE SHARE SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। दोस्तों मैं मिलता हूँ इसी तरीके के कमाल के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।